अगर आप किसी काम को करने से पहले, किसी काम को शुरू करने से पहले उसके परिणाम के बारे में सोचने लगेंगे तो काम सही नहीं होगा। इसलिए पहले पूरी कोशिश करें, उस काम को शुरू करें, उस काम का अंत करें। इसके बाद आप परिणाम के बारे में सोचना शुरू करें कि हमने जो किया है उसका रिजल्ट क्या मिलेगा। अगर आप इस तरीके से ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे तो सफलता शीघ्र मिल जाएगी और जो काम आप कर रहे हैं उसमें आप सफल भी हो जाएंगे, इसका अधिक चांस होगा। लेकिन काम शुरू करने से पहले ही अगर आप उसके परिणाम के बारे में सोचने लगेंगे तो शायद वो काम कभी शुरू ही ना हो पाए। भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है, कर्म किए जा, फल की इच्छा मत कर तू इंसान, जैसा कर्म करेगा वैसा फल देगा भगवान। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं गीता में कि कर्म प्रधान बनिए तो आपको इस कलयुग में मैं सफल बना दूंगा। हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं साप्ताहिक राशिफल की। ये साप्ताहिक राशिफल आपको बताएगा आपके आने वाले सात दिनों का हाल, भगवान ने क्या लिखा है आपकी ज़िंदगी में, क्या कुछ हो सकता है, क्या अच्छा क्या बुरा आपके साथ, आपके परिवार के साथ, आपके अपनों के साथ। आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें और ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। अब बात करते हैं आपकी राशि की। राशि चक्र की पहली राशि मेष राशि की बात करते हैं। आठ तारीख को आपकी आमदनी बढ़ेगी, प्रेम और रोमांस में सफलता मिलेगी, यानी रोमांटिक जीवन बहुत अच्छा रहेगा। पुराने मित्रों, रिश्तेदारों, परिचितों से, अपनों से संपर्क होगा, बातचीत होगी। नौ और दस तारीख को भी समय अच्छा है, परिवार व घर के प्रति अपनी जिम्मेदारियों का आप निर्वहन करेंगे, जो भी आपको काम सौंपा जाएगा उसको पूरा करेंगे। माता-पिता के लिए आपके मन में विशेष स्थान होगा, आप बड़ों की इज्जत करेंगे। आपको कहीं ना कहीं से शुभ समाचारों की प्राप्ति मेष राशि वालों को जरूर होगी। आज अपने भविष्य को लेकर आप बड़े गंभीर होंगे इस सप्ताह में कि मुझे जो करना है वो करना है। ग्यारह, बारह, तेरह तारीख को समय थोड़ा सा नाजुक है, संभल कर काम करें, सफलता फिर भी मिलेगी लेकिन थोड़ी सी सावधानी के साथ।
आपके अपने व्यक्ति ही आपको धोखा दे सकते हैं। आपने जिन पर भरोसा किया है 11, 12, 13 तारीख को, वो आपको धोखा दे दे या वो वो ना करे जो आपने उनसे कहा था, जिसकी आप दूसरों की वजह से परेशान हो सकते हैं। मन में निराशा आ जाएगी क्योंकि दूसरों पे जो काम सौंपे थे वो काम पूरे शायद ना हो पाए। शत्रु भी कहीं ना कहीं आपको फंसाने की कोशिश करेगा, आपकी टांग खींचेगा। 14 और 15 तारीख को समय पूरी तरीके से आपके पक्ष में आ जाएगा। नए लोग मिलेंगे, नए काम मिलेंगे, आप अपना ध्यान काम की तरफ आकर्षित कर पाएंगे। आपके उन्नति के मार्ग अग्रसर होंगे, कारोबार आपके पक्ष में होंगे। यह सप्ताह आपके पारिवारिक तौर पर बहुत अच्छा रहेगा। परिवार के साथ पुरानी चल रहे विवाद खत्म होंगे, किसी भी तरीके के पारिवारिक विवाद हैं। परिवार और मित्रों के साथ आप कहीं बाहर फैमिली टूर पर जा सकते हैं, जिससे आपके आपसी संबंध मजबूत होंगे। इस समय आप अपने परिवार के हित को देखते हुए कोई बड़ा डिसीजन ले सकते हैं, जिससे परिवार के लोगों के प्रति आपका सम्मान की भावना बढ़ेगी। इस सप्ताह आप अपने पुराने मित्रों से भी मिल सकते हैं, जिससे पुरानी यादें ताज़ा हो जाएंगी। साथ ही साथ इस सप्ताह आप धार्मिक कार्यों में भी व्यस्त रहेंगे, मन अध्यात्म की तरफ झुकेगा। मेष राशि के लिए यह सप्ताह थोड़ा सा बेहतर ही कहा जाएगा। इस सप्ताह आपको किसी काम, उनकी जो सोच है वो आप उसमें पूरी तरीके से इन्वॉल्व होंगे। आप अपने विचार दुनिया के सामने रखेंगे, आप जागरूक इंसान होंगे। सप्ताह की शुरुआत में आपको अधिक प्रयास करें करने पड़ेंगे, लेकिन ये तारीखें होंगी 11, 12, 13 तारीख को आपको थोड़े से अधिक प्रयास करने पड़ेंगे, तब मनचाहा रिजल्ट मिल जाएगा। क्योंकि 11, 12, 13 तारीख को आपने जिनको काम सौंपा था वो नहीं करेंगे, उनका काम भी आपको करना पड़ेगा, तो डबल काम करना पड़ सकता है। लेकिन आप हिम्मत नहीं हारेंगे और काम कर लेंगे। मेष राशि के जातकों के लिए कार्य क्षेत्र में बेहद चौकन्ना रहना होगा, क्योंकि 11, 12, 13 तारीख को आपके अपने ही आपको धोखा दे सकते हैं। आपके विरोधी आपके अपने ही आपकी छवि खराब कर सकते हैं, आपकी इमेज को खराब कर सकते हैं। तो 11, 12, 13 तारीख को सावधान रहें। कहते हैं दुनिया का काम है करना, तो दुनिया में जो अच्छे लोग हैं वो आपके लिए अच्छा काम करेंगे, जो बुरे लोग हैं वो आपके लिए बुरा ही सोचेंगे। तो आप इन सब चीज़ों से ऊपर हटकर अपने काम पर फोकस रखिएगा। इस सप्ताह अपनी योजनाओं और अपनी कमजोरियों को शत्रु पक्ष के सामने उजागर मत करिएगा, वरना वो उसका गलत तरीके से लाभ उठा सकते हैं। आप नौकरी करते हैं तो आपको अपनी रणनीति सही तरीके से बनानी होगी, अपने काम से मतलब रखना होगा। कारोबार में भी आपको अच्छी खासी सफलता मिल रही है अपने बलबूते पर, दूसरों के भरोसे मत रहिएगा। नई संपत्ति अथवा कारोबार में बड़ी पूंजी लगाने से पहले अपने शुभ शुभ चिंतकों की राय अवश्य ले लें। सप्ताह सप्ताह के उत्तरार्ध में कामकाज के सिलसिले में लंबी अथवा छोटी दूरी की यात्रा पर जाने के योग बन सकते हैं। यात्रा करें लेकिन ढिंढोरा पीट कर ना करें, चुपचाप अपना काम करें, अपना रिजल्ट पाएं और शांति से उसका मुनाफा कमाएं।
यात्रा के दौरान अपनी सेहत का सामान, अपनी दवाएं वगैरह ले जाना ना भूलें। ठंड का मौसम है, जैकेट, कंबल वगैरह जो भी आप इस्तेमाल करते हैं उसको साथ रखें। रिश्ते नातों की दृष्टिकोण से ये सप्ताह थोड़ा सा नाजुक रहेगा। जीवन के कठिन समय में आपके घर वाले, आपके पिता, आपके भाई, आपके बंधु, आपका जीवन साथी, आपके बच्चे आपके लिए मदद करेंगे। आप प्रेमी प्रेमिका एक दूसरे की मदद करेंगे। प्रेम संबंध सामान्य रहेंगे, वैवाहिक जीवन में सुख बना रहेगा। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो सप्ताह अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा तीन तारीखें ऐसी हैं जो थोड़ी सी आपको विचलित कर सकती हैं। हनुमान जी की उपासना करें। अगर आप प्रतिदिन सात बार हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं प्रतिदिन और बजरंग बली को प्रणाम करते हैं तो आप यकीन मानिए आपके सात जन्मों के पाप भी नष्ट होंगे और इस जन्म के पाप तो नष्ट हो ही जाएंगे। तो सात बार हनुमान चालीसा का पढ़ना किसी मंदिर जाकर या अपने घर पर या जहाँ पर भी आपको सही लगे वहाँ पर बैठकर फ्रेश होकर सच्चे मन से सात बार हनुमान चालीसा पढ़िए और देखिए अनेक कष्ट छू मंतर हो जाएंगे। अस्सी प्रतिशत के आसपास आपका समय शुभ है। आठ नंबर आपके लिए लकी रहेगा और ऑरेंज कलर, जैसे भगवा झंडा होता है, इस कलर का रंग आपके लिए लकी रहेगा। सफ़ेद रंग भी आपके लिए लकी रहेगा। अब बात करते हैं उस चमत्कारी पत्थर की, उस चमत्कारी लॉकेट की, उस चमत्कारी अंगूठी की जो जीवन में कुछ चमत्कार करेगी और ऐसा चमत्कार जो आपको मालामाल कर देगा। आप में से अधिकतर लोग एक प्रश्न करते हैं कि हमारी किस्मत कब अच्छी होगी, कब हम सफल हो पाएंगे। इसका एक जवाब है, आपकी किस्मत अभी अच्छी हो सकती है तुरंत, लेकिन उसको अच्छा करने के लिए सबसे पहला कदम आपको उठाना पड़ेगा। अगर आप पैसा चाहते हैं, अगर आप नौकरी व्यापार में तरक्की चाहते हैं, परिवार में खुशहाली चाहते हैं, एक संपूर्ण जीवन को सुखी देखना चाहते हैं, तो आप ये पत्थर पहने। इस पत्थर का नाम है पायराइट और उसके साथ में है लाजवर्त। इन दो पत्थरों का कॉम्बिनेशन, इन दो पत्थरों का साथ आपके जीवन से अनेक कष्टों को मिटा देगा और माँ लक्ष्मी की कृपा को बरसा देगा। अब आप कहेंगे कि इन पत्थरों में इतनी ताकत है, क्या पत्थरों में वाकई ताकत होती है? क्या इन पत्थरों में इतनी ताकत है कि किसी इंसान की ज़िंदगी को ये संवार सकते हैं? तो मैं यही कहूँगा, भगवान श्री राम ने भी जब लंका पर चढ़ाई करनी थी तो पत्थरों को स्पर्श किया और वो पानी में तैर गए और नदी समुद्र को पार कर लिया। ऐसे ही आपकी जो किस्मत के पत्थर, आपकी जो किस्मत है जो पत्थर के रूप में डूबी हुई है, जब आप इन पत्थरों को पहनेंगे तो ये पत्थर आपकी किस्मत को तैरा देंगे। यकीन मानिए, पत्थरों में बहुत ताकत होती है। बस अगर वो पत्थर सही हैं, सही तरीके से उनकी पूजा पाठ की गई है, विधि विधान से आपको दिए गए हैं, ओरिजिनल हैं, तो उनमें वाकई में ताकत होती है। और हमारे पास इस बात का विशेष ख्याल रखा जाता है कि हम आपको उच्च क्वालिटी के पत्थर दें, समय पर दें, प्राण प्रतिष्ठित करके दें। तो आप भी अपनी डूबी हुई किस्मत को अगर फिर से तैराना चाहते हैं भगवान श्री राम के आशीर्वाद से, तो एल एट लिखकर भेज दीजिए। इन दो पत्थरों का कॉम्बिनेशन आपकी ज़िंदगी को खुशहाल भर कर देगा। और ये दोनों रत्न चांदी में मढ़े हुए अंगूठी या लॉकेट के रूप में आपको मिलेंगे। दस दस कैरेट का एक पत्थर होगा, कीमत है तीन हज़ार एक सौ रुपये। अभी फ़ोन करें, अभी ऑर्डर करें और भगवान श्री राम आपका कल्याण करेंगे।